गुड मॉर्निंग स्टूडेंट तो जैसा कि ग्रामर में चैप्टर थ्री कंप्लीट हो गया था, आज पढ़ेंगे चैप्टर फोर। तो चलिए जान लेते हैं चैप्टर फोर में नाउन दिए गए हैं। तो आपने नाउन और नाउन के काइंड्स तो पढ़ रखे हैं, थर्ड क्लास से पढ़ते आ रहे हो आप लोग, तो आप लोग को पता भी होगा। चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं इसको। देखिए नाउन्स दिया गया तो आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक पर जो जो मैं बताऊंगा वो आपको राइट कर लेना है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चैप्टर का नेम डाल लोगे आप लोग, फिर उसके बाद नाउन डालोगे, नाउन की डेफिनेशन राइट कर लोगे। वैसे तो आती है लेकिन राइट कर लेना है। A noun is the name of a person, place, animal और थिंग और अब्स्ट्रैक्ट आइडिया। ठीक है, मतलब दिया गया है कि जो नाउन होता है वो किसी भी पर्सन का नेम हो सकता है, प्लेस का नेम हो सकता है, एनिमल का नेम हो सकता है, या फिर किसी थिंग्स का, या फिर कोई अब्स्ट्रैक्ट आइडिया, मतलब ऐसा आइडिया जो फील किया जा सकता हो। ओके, जैसे ब्यूटी हो गया। चलिए ये हो गया हमारा नाउन। अब देखते हैं there are two main categories of noun. Noun को टू मेन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, countable and uncountable noun. Okay, countable means होता है जो काउंट किया जा सकता है और अनकाउंटेबल मीन्स होता है जो काउंट नहीं किया जा सकता, ऐसा नाउन जो काउंट ना किया जा सकता हो। देखो काउंटेबल नाउन पर हमारे नाउन आते हैं common noun and collective noun. Okay, common noun countable पर क्या आते हैं, कॉमन एंड कलेक्टिव। हम कॉमन नाउन को भी काउंट कर सकते हैं और कलेक्टिव नाउन को भी काउंट कर सकते हैं। अनकाउंटेबल पर प्रॉपर नाउन्स आते हैं, material noun and abstract nouns आते हैं। ओके, जिनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। देखते हैं अब काउंटेबल नाउन की डेफिनेशन आपको राइट करना है। ओके, तो ये यहाँ से ये आपको राइट करना है, इसके बाद ये पूरा यहाँ तक राइट करना है। अब राइट करना है आपको काउंटेबल नाउन। तो countable noun that nouns that can be counted and have their plural forms are called countable nouns. ऐसा नाउन जो क्या कर, करा जा सकता हो, काउंट किया जा सकता हो, वो कौन सा नाउन होता है, काउंटेबल नाउन होता है। ठीक है, और इसका प्लूरल फॉर्म भी बन जाएगा क्योंकि काउंट किया जा सकता है तो सिंगुलर या प्लूरल में हम चेंज कर सकते हैं। एज गर्ल्स हो गया, आर्मी, चेयर, ये सबको हम काउंट कर सकते हैं। ठीक है, गर्ल्स को काउंट कर सकते हैं, four girls, three girls, army है ना, टू आर्मी, थ्री आर्मी है ना। इसके बाद चेयर, चेयर को भी काउंट कर सकते हैं, five chair, six chair, E T C. Common nouns and collective nouns are two types of countable noun. ये तो यहाँ पर भी दिया गया है, है ना, कि काउंटेबल नाउन पर common noun and collective noun आते हैं। चलिए देख लेते हैं। अब कॉमन नाउन की डेफिनेशन आपको नहीं राइट करनी है, ओके, ना ही कलेक्टिव नाउन की राइट करनी, क्योंकि कलेक्टिव नाउन और कॉमन नाउन की डेफिनेशन तो आपको पता है ना। कॉमन नाउन क्या होता है, the name of common person, place और थिंग, जैसे boy, girl, man, flower, animal, ETC. ठीक है, ये सारे क्या हो गए हमारे कॉमन नाउन हो। कलेक्टिव में क्या होता है, द नेम ऑफ कलेक्शन और ग्रुप ऑफ पर्सन और एनिमल्स। ठीक है, थिंग्स का कलेक्शन भी हो सकता है या फिर पर्सन या प्लेस का ग्रुप का नेम हो सकता है कलेक्टिव नाउन।
जैसे आर्मी हो गया, हर्ड हो गया, बंच हो गया, पैक हो गया, ये सारे कौन से नाउन हो गए? कलेक्टिव नाउन। ओके, तो आपको अभी राइट करते चलना है क्योंकि इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जो राइट करने वाली ना हो। ओके, तो आपको अभी राइट करते हुए ही चलना है। चलिए देखते हैं अब collective noun and a noun of multitude are two different types of as collective noun. देखो दिया गया है कि कलेक्टिव नाउन और noun of multitude, collective noun के ही टू काइंड्स होते हैं, ठीक है, डिफरेंट काइंड्स होते हैं, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है इनमें। देखिए यहाँ पर दिया गया अलग collective noun and a noun of multitude are two different types. जो नाउन ऑफ मल्टीट्यूड होता है और कलेक्टिव नाउन होते तो एक जैसे ही हैं, लेकिन इनमें थोड़ा सा डिफरेंट होता है। क्या डिफरेंस होता है? As a collective noun denotes one individual whole, जैसे कि कलेक्टिव नाउन में क्या होता है, एक पूरा का पूरा ग्रुप बताता है। ओके, तो यहाँ पर दिया गया है जैसे पूरा का पूरा वन इंडिविजुअल होल, जैसे कमेटी दिया गया है तो एज अ होल सारी की सारी कमेटी। ओके, और नाउन ऑफ मल्टीट्यूड में क्या होता है, denotes the individuals of the group, मतलब इंडिविजुअल्स का जो ग्रुप होता है व्यक्तियों का उसको बताता है। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल पर दिया गया है the members of composing the committee, जो मेंबर्स होते हैं वो एक कमेटी को बनाते हैं। तो यहाँ पास जो कमेटी है वो ओनली वन कमेटी है जो कमेटी को बनाते हैं, लेकिन यहाँ पास कमेटी पूरी कमेटी के बारे में बात हो रही है। ओके, जितनी कमेटी लगी हुई है वहां पर। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं अनकाउंटेबल नाउन। तो अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है? Nouns that can not be counted, ऐसे नाउन जो काउंट नहीं किए जा सकते, and don't have their plural form, और उनका प्लूरल भी नहीं बन सकता, ये तो आप जानते हो। ओके, तो वो कहलाते हैं हमारे अनकाउंटेबल नाउन्स। एज वुड हो गया, मनी, हंगर, वेदर, ये सब आप काउंट नहीं कर सकते हो, इसीलिए ये हो गए हमारे countable noun. Proper nouns, material nouns and abstract noun are these types of, these three types of nouns. Okay, दिया गया है जो हमारा प्रॉपर नाउन हो गया, ओके, मटेरियल नाउन हो गया, अब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, ये क्या होते हैं हमारे अनकाउंटेबल नाउन पर आते हैं। ठीक है, जैसे रमेश, दिल्ली, द गंगा, तो इनको हम काउंट नहीं करते हैं। ओके, कि वन गंगा, टू गंगा, इस तरह नहीं काउंट कर सकते हैं, कर सकते हैं बट काउंट नहीं करते हैं। Okay, material noun gold, silver, wood, इनको तो काउंट करते ही नहीं है। वन गोल्ड, टू सिल्वर, इस तरह बोलते ही नहीं है। अब्स्ट्रैक्ट नाउन को भी हम काउंट नहीं कर सकते हैं। चलिए अब दिया गया है नाउन नंबर्स, तो आपने नाउन जान लिया, नाउन के काइंड्स आपको फाइव पता ही हैं, वही हैं सारे कॉमन, कलेक्टिव। ओके, और यहाँ पर प्रॉपर, मटेरियल, अब्स्ट्रैक्ट सारे नाउन्स दिए गए हैं। काउंटेबल नाउन्स पर कौन कौन से नाउन आते हैं? Common noun and collective noun, और अनकाउंटेबल नाउन्स पर कौन कौन आते हैं? Proper nouns, material nouns and abstract noun. अब नेक्स्ट देखते हैं नाउन नंबर्स। अब नाउन नंबर के बारे में पढ़ना है, इसमें से कुछ रूल पढ़ने होंगे आपको, तो रूल आपको राइट करते चलना है। ठीक है, इस इसमें अभी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो ड्रॉप करने वाली हो, तो आपको सभी की सभी राइट करना है। हाँ, आप एक चीज़ कर सकते हो कि एग्जाम्पल जो बहुत सारे दिए गए हैं उनमें से एक एक कट कर सकते हो। ओके, चलिए, when the noun is one in number it is said to be singular. देखो सिंगुलर फॉर्म क्या होता है, जब कोई भी नाउन वन नंबर में होता है, मतलब कि, अ, the noun denotes one person, place और थिंग। कोई भी नाउन वन पर्सन या प्लेस या थिंग को बताए तो वो हमारा हो जाता है सिंगुलर फॉर्म उसका नाउन का। ओके, और जो more than one person, place और थिंग बताता है वो हो जाता है प्लूरल फॉर्म। जैसे दिया गया है यहाँ पर when the nouns are more than one पर, वन नंबर, वन इन नंबर, जो वन इन नंबर मतलब दिया गया है कोई भी नाउन वन नंबर से ज्यादा हो तो वो हो जाता है हमारा प्लूरल फॉर्म। ओके, चलिए देखते हैं, there are two numbers in English grammar. English grammar में टू नंबर होते हैं, सिंगुलर एंड प्लूरल। एग्जाम्पल दिए गए हैं, आप लोग समझ सकते हो। ये सिंगुलर है, इसका प्लूरल बन गया, सिंगुलर प्लूरल, ये देखिए दिया गया है। तो टू नंबर होते हैं। ओके, नाउन नंबर कितने होते हैं, two. It is divided into two types, the singular and the plural. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब दिया गया है there are some nouns singular in form which are used in plural sense. अब यहाँ से आपके रूल स्टार्ट हो जाते हैं, ओके, कि सिंगुलर, अ, कैसे होता है और प्लूरल कैसे उसको हम चेंज करते हैं, ठीक है। तो कोई कोई नाउन्स होता है, यहाँ पर पहला रूल दिया गया है आपका, rule number first, there are some nouns singular in form. कुछ नाउन्स होते हैं जो स-, फॉर्म में क्या होते हैं, सिंगुलर दिखते हैं, which are used in a plural sense, जो कि प्लूरल सेंस पर यूज होते हैं। जैसे दिया गया है यहाँ पर प्यूपल, प्यूपल क्या होता है, लोग होते हैं, बहुत सारे लोग हैं ना, प्यूपल बहुत सारे होते हैं। तो दिया गया है सेवरल प्यूपल वर देयर, तो यहाँ पर प्यूपल क्या है, प्लूरल है, इसीलिए यहाँ पर वर आया। यहाँ पर दिया गया है पॉल्ट्री, तो these poultry are his, ये पॉल्ट्री किसकी है, उसकी है, तो यहाँ पर भी ये प्लूरल आएगा। ओके, तो ये दिखते तो सिंगुलर हैं बट यूज प्लूरल में होते हैं, आपको याद रखना है। Cattle, cattle whose are these cattle, cattle means मवेशी बहुत सारे होते हैं, ठीक है, वो भी अकेला नहीं होता। तो यहाँ पर हो गया कैटल प्लूरल। ओके, अब कुछ नोट दी गई है वो भी आपको मेंशन कर लेनी है। When people is used in sense of nation the plural is peoples. देखो एक चीज और होती है, अगर आपने कहीं देखा कि प्यूपल का हमारा प्यूपल्स लिखा है, ठीक है, प्यूपल्स लिखा है तो वो हो जाता है more than one nations. Okay, और कभी लिखा है अ प्यूपल तो वहां पर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा अ नेशन। ओके, एक राष्ट्र अ प्यूपल होता है और प्यूपल्स मतलब मोर देन वन नेशन, यानी एक से ज्यादा राष्ट्र, ठीक है। बट ऐसा हो कभी कि प्यूपल ओनली दिया हो तो वो ओनली लोग होता है, वो नेशन नहीं होता है। तो आपको ये याद रखना पड़ेगा। जैसे Ayesha is inhabited by many different peoples, जो आयशा है उसने बहुत सारे, अ, अलग-अलग नेशंस में निवास किया है, ठीक है। तो यहाँ प्यूपल्स है मीन्स नेशंस होता है, वन से ज्यादा नेशन। अगर आप प्यूपल दिया होता तो एक नेशन हो जाता, और प्यूपल्स है तो बहुत सारे नेशन हो गए, ओनली प्यूपल है तो वो लोग होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब रूल कौन सा है।
There are some nouns which are either not used at all in plural और are used in the plural in some special sense. देखो दिया गया है कि कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जो हमेशा तो कहते हैं आई आइदर नॉट यूज्ड, मतलब जरूरी नहीं है कि वो प्लूरल में ही यूज हों, ठीक है, और are used in the plural in some special sense, या फिर कभी-कभी, अ, कुछ सेंस होती हैं जिनमें वो प्लूरल में यूज हो जाते हैं, जैसे फर्नीचर, इंफॉर्मेशन। दिया गया है abuse, Anita gave me much abuse, ठीक है, फॉर नो फॉल्ट। यहाँ पर दिया गया है नेक्स्ट नंबर फॉक, तो some folk are never satisfied. Issue, तो Ramesh had no issue, child और चिल्ड्रन, ठीक है, यहाँ पर। फिर इसके बाद ये हो गया एडवाइस। एडवाइस मीन्स क्या होता है, सलाह। तो if you take my advice study hard. तो यहाँ पर ये कुछ नाउन्स होते हैं जो क्या कहते हैं प्लूरल में ही अध-, अ, रखे जाते हैं, लेकिन कुछ सेंस होते हैं जो आप प्लूरल में नहीं भी रख सकते हो। चलिए अब नेक्स्ट रूल दिया गया है, there are some nouns which have the same form for the plural as well as for the singular. कुछ होते हैं नाउन्स ऐसे जो सिंगुलर जैसे दिखते हैं और वो प्लूरल में यूज होते हैं, मतलब उनका सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म सेम होता है, डिफरेंट नहीं होता। जैसे सीप, सिंगुलर वन सीप है तो भी सीप बोलेंगे, और मोर देन वन सीप है, टू सीप है, थ्री सीप है तो भी सीप ही बोलेंगे, सीप्स नहीं बोलेंगे। Thus this sheep has a lamb but these sheep have no lambs. देखो यहाँ पर दीज मतलब बहुत सारी सीप्स हैं ना, और यहाँ पर एक सीप है, तो सीप के बारे में ये होता है, सीप हो गया hundred, score, brass and yoke. ये सारे ऐसे नाउन्स होते हैं जिनको हम सिंगुलर और प्लूरल में सेम रखते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, बट वी कैन से, लेकिन हम कह सकते हैं अगर कभी ऐसा आए example, I have been there dozens of time, ठीक है, यहाँ पर क्या दिया गया है, आगे कोई ना कोई नाउन दिया गया है, उससे अटैचमेंट ये है, तो यहाँ, यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं, जैसे thousands of people, hundreds of balloons, dozens of time, ऐसे यूज कर सकते हैं, बट ऐसे नहीं यूज कर सकते हैं कि टेन हंड्रेड्स या फिर फोर स्कोर्स, ऐसे नहीं यूज कर सकते हैं, बट ऐसे यूज कर सकते हैं, जैसे डोजेंस ऑफ, अ, टाइम्स दिया गया, हंड्रेड्स ऑफ बैलून्स दिया गया, थाउजेंड्स ऑफ पीपल, तो ऐसे तो यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट रूल देखते हैं, some nouns are used only plural. कुछ नाउन्स होते हैं जो हमेशा प्लूरल में यूज होते हैं, जैसे कि दिया गया है नेम्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है, कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स का नेम होगा तो वो भी हमारा किसमें यूज होगा, प्लूरल में यूज होगा। जैसे, अ, have two parts forming a kind of pair, और वो क्या रखता है, टू पार्ट्स रखता है। जैसे आप देखते हो सीजर, सीजर के टू पार्ट होते हैं, ओके, होते हैं ना। चलिए देखो दिया गया है scissors, blouse, tong, pincers, spectacles, इनमें सारे के सारे जो दिए गए हैं ना, सारे के सारे के दो पार्ट होते हैं। अब दो पार्ट हैं तो नॉर्मली सा मतलब कि सोच सकते हो आप लोग कि प्लूरल तो होएगा ही, तो यहाँ पर प्लूरल होता है, okay. We don't say these scissors are sharp, Where are my spectacles दिया गया है, but we say the pair of scissors is sharp, मतलब ये तो हम बोल सकते हैं, ओके, यहाँ पर हमेशा क्या होगा, प्लूरल फॉर्म यूज होगा। बट अगर ऐसे दिया गया है this pair, तो यहाँ पर पेयर के बारे में बता रहा है ना, तो हमेशा वर्ब सिंगुलर आएगी। बट अगर सीजर्स दिया रहता तो वहां पर वर्ब प्लूरल आ जाती है। इसके बाद दिया गया है the pair of spectacles belong to, belongs to me, यहाँ पर भी सिंगुलर यूज हुआ है, not belong to me, यहाँ पर बिलोंग टू मी नहीं होगा। और हम ये नहीं कह सकते हैं कि वेयर are my spectacles, ठीक है। आप बोल सकते हो कि where are my, where are my the pair of ये the pair of spectacles, या फिर ये वाला एग्जाम्पल ले सकते हैं आप लोग। चलिए नोट करते जाइएगा। अगला रूल देखते हैं। अगले रूल में दिया गया है names of certain articles like dress, trousers, drawers, breeches and shorts. ये कुछ होते हैं आर्टिकल्स, कुछ चीजें होती हैं जिनको हम आ, क्या करेंगे, आ, इनको प्लूरल में यूज करेंगे, ओके, वैसे ही यूज करते हैं जैसे उनका यूज करते हैं, क्योंकि ये भी पेयर्स में होती हैं। हिज ट्राउजर्स वर कॉस्टली या his shorts were dirty, ये हम नहीं, सो we don't say, हम ऐसा नहीं करेंगे। आ, कैसा करेंगे, मतलब कैसे कहेंगे इसको, there, there is a pair of trousers, ठीक है, इनको पेयर में यूज करते हैं। जैसे दिया गया है this pair of shorts, तो इनको क्या होता है, ये जब जोड़े में होते हैं तब इनको हम सिंगुलर में यूज करते हैं, ओके। लेकिन ये हमेशा प्लूरल ही आता है, कभी भी आप ट्राउजर नहीं लिखोगे, ट्राउजर्स ही राइट करोगे, ठीक है। अगला रूल दिया गया है study the use of following nouns. कुछ नाउन्स होते हैं जिनके यूज आपको पढ़ना है, जैसे इनिंग्स दिया गया है, ठीक है, तो ये हमेशा सिंगुलर में यूज होता है, ठीक है। इसका मीन्स तो लगता है कि ये ऐसा लगा है लास्ट में प्लूरल में होगा, लेकिन नहीं, ये सिंगुलर में यूज होता है। तो we have not yet had an innings. और eleven beat of the other by an innings and fifty runs. Odds दिया गया तो ऑड्स हमारा प्लूरल में यूज होता है, ठीक है। इसके बाद क्लॉथ्स, क्लॉथ्स भी हमारे प्लूरल में यूज होते हैं। Thanks, thanks भी हमारा हो गया प्लूरल में। फिर न्यूज, न्यूज होता है हमारा सिंगुलर में यूज होता है, ओके। जब भी न्यूज आएगा तो सिंगुलर में, न्यूज को न्यू भी नहीं कर सकते हम। और thank, thanks को thanks ही राइट करते हैं हमेशा, thank नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। रिचेस दिया गया है तो रिचेस do not, यहाँ पर रिचेस जब हो जाता है तो ये कौन सी वर्ब रखता है, प्लूरल वर्ब, do not I है, यहाँ पर have I है, ठीक है। तो रिचेस होता है हमारा प्लूरल वर्ब रखता है। फिर इसके बाद दिया गया है गैलोज, गैलोज हो गया तो अ गैलोज है, ये क्या होता है, ये सिंगुलर वर्ब रखता है, ओके। तो आपने यहाँ तक रूल पढ़ लिए। चलिए दो रूल और कवर कर लेते हैं, फिर इसके बाद कलेक्टिव नाउन आ जाएगा। Names of certain games, diseases and sciences और ब्रांचेस ऑफ नॉलेज, ये सब सारी चीजें जब आती हैं तो which, which end in S, जो क्या होता है लास्ट में एस तो दिखता है इनका, लेकिन क्या होता है are also singular and take a singular verb, ये हमेशा सिंगुलर रहती हैं और सिंगुलर वर्ब ही रखती हैं। जैसे economics, politics, physics, mills, measles and billiards, ये सारे गेम्स और किसके नाम हैं, डिसीजेस के नाम हैं। तो इन, इन पे हम क्या करते हैं, हमेशा सिंगुलर वर्ब यूज करते हैं। ओके, ये देखो आपको सिंगुलर वर्ब मिलेगी, क्यों? क्योंकि इसमें एस तो लगा होता है, लेकिन अब मैथमेटिक्स बहुत सारी मैथमेटिक्स थोड़ी ना होती हैं, इकोनॉमिक्स बहुत सारी थोड़ी ना है, वो तो एक को ही है, इसकी मीनिंग ही होती है। इसीलिए जो नेम्स ऑफ गेम्स हो गया, कुछ गेम्स, सारे गेम्स नहीं, ठीक है। और डिसीजेज एंड साइंस और ब्रांचेज ऑफ नॉलेज, ये एस लगा होता है लास्ट में, जैसे बिलियर्ड्स दिया गया है, ड्रॉट्स दिया गया है, bowls, measles, mumps, politics and ethics, ये सारी, अ, ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनमें लास्ट में एस आता है, बट ये सिंगुलर यूज होते हैं। Some noun which take the plural form at ordinary time दिया गया है। कभी-कभी होता है कि some nouns which take plural form, कभी-कभी प्लूरल फॉर्म रखते हैं, retain the singular form, express some specific quantity of number. कभी-कभी वो सिंगुलर फॉर्म रखते हैं, कभी-कभी प्लूरल फॉर्म। जैसे दिया गया है अ फाइव रुपी नोट, ठीक है, यहाँ दिया गया है a fortnight, a three year old child, a three foot rule, fifty head of cattle, a five pound note, a two month old baby, a six week course. अब देखो इनको हम प्लूरल फॉर्म पर भी यूज कर देते हैं, ओके, जैसे सिक्स वीक्स बोल देते हैं, थ्री इयर्स बोल देते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या दिया गया, a three year old child, okay, तो यहाँ पर हमारा सिंगुलर यूज हुआ है। चलिए थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, आप लोग पढ़ते जाइएगा, अच्छी चीजें हैं। कलेक्टिव नाउन देख लेते हैं, कलेक्टिव नाउन देख लेंगे, फिर जेंडर हम अगले वीडियो पर कवर करेंगे। तो कलेक्टिव नाउन क्या होता है, such as a group of things, जैसे थिंग्स का ग्रुप होता है आपको पता ही है। क्राउड ऑफ पीपल हो गया है ना, हर्ड ऑफ कैटल हो गया, are usually singular nouns when follows by an adjunct and they, uh, therefore generally take a singular verb. जब ये साथ में आते हैं, ठीक है, जुड़ करके आते हैं, तो ये हमेशा क्या करते हैं, सिंगुलर वर्ब ही रखते हैं। जैसे दिया गया a group of people was standing on the road, ठीक है, a fleet of ships was seen sailing away from the coast. यहाँ पर क्या दिया गया है, जब भी कलेक्टिव नाउन एडजंक्ट पर आते हैं, मतलब साथ में जुड़कर, उनका पेयर भी साथ में आता है, जैसे आ ग्रुप, तो हम यहाँ पर आप कभी भी देखना, अगर ऑफ लगा है ना, ऑफ के बाद कोई नाउन आया है कभी भी सब्जेक्ट के फॉर्म पर, तो आप देखोगे उसके पहले वाला, ऑफ के पहले वाले को देखते हैं और उसके अकॉर्डिंग हमें लगाना पड़ता है वर्ब, ओके, तो इसी अकॉर्डिंग हम वर्ब लगाएँगे। आपने देख लिया, चलिए अब नेक्स्ट वीडियो पर कवर करेंगे नाउन जेंडर। तो सभी लोग अपनी, अ, कॉपी पर राइट कर लेंगे सारे रूल्स और अच्छे से रिवाइज कर लेंगे।